तो इस्राइल और हमास का युद्ध दिनों दिन और भीशन होता चला जा रहा है रफा कैम से इस्राइली हमले की जो तस्वीरे सामने आ रही हैं वो बेहत चौकाने वाली है एम वक्त पर नितन्याहू किसी की नहीं सुन रहे हैं यहां तक कि अमेरिका की भी नहीं नितन्याहू ने रफा पर हमले रोकने के एवज में 33 बंदकों की रहाई मांग ली है हमास जब तक इन बंदकों को छोड़ नहीं देता गाजा और रफा में तबाही का मनजर दिखाई देने वाला है यह रिपोर्ट देखें गुणे का उठता गुभार आस्मान के सफेद रंग पर काला कर रहा है बंब के धमाकों की गूंज गाजा के गली-गली में खून बहा रही है और इस बीच मदद के लिए आकाश से गिराए जा रहे भूखे पेटों के लिए भोचन गाजा में जिन्दगी और मौत दोनों का फासला मिट गया है इसरेल अपनी पूरी सामर्थ के साथ गाजा को रौन रहा है प्रचन्ड युद्ध के आगाज के बाद गाजा के लिवासी सुकून का एक बल भी गिन गिन कर जी रहे है पताने कब वम का गोला गिरे और जान चली चले घाजा की सबसे लेटिस्क रिपोर्ट आपको आगे दिखाएंगे उसके पहले एक चौका देने वाले रिपोर्ट जो पताती है कि घाजा की मिट्वी बारूद से नहा चुकी है तबाई किस लेबल पर और कितनी हुई है ये देखकर आप सन रह जाएंगे घाजा की बरबादी के इंसाइट स्टोरी जो पश्चिनी मीडिया के चप रही है वो दिखाने से पहले इस्रेल के प्रदानमंद्वी बेनमीन नेतन याहू के लिए एक बोरी खबर आई है वो देखने जाए बेनमीन नेतन याहू को डर है कि ICC यानि इंटरनाशनल क्रिमिनल कोट उनके खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी कर सकता है ये कार्रेवाई घाजा में इस्रेली एक्षन के मामले में हो सकती है इसके लिए दक्षण अफ्रीका समेत अन्य देशों ने याचिका दाखिल की है इसके पहले ICC ने रूस के राश्रपती व्लादे मिर पोतिन के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी किया था पोतिन पर आरोप है कि वो योक्रेणी बच्चों को अवैर तरीके से घूस लेकर आये ICC के इस कदम की तुलना ट्वाईलिट पेपर से करते हुए घूसी अधिकारियों ने से बेकार बता दिया था और पोतिन ने योक्रेणी पर हमलाब बंद करने की जग है और बढ़ा दिया International Criminal Court की ताकत कितनी है क्या ICC पोतिन और नेतन्याहू जैसे नेताओं को गिरफतार कर सकता है इसकी डीटेल आपको आगे दिखाएंगे लेकिन उसके पहले नेतन्याहू के नए इरादे देख लीजे नेतन्याहू ने कहा है कि मेरे नेत्रिक्तों में इस्रेल अपनी आप मुरक्षा और अधिकार को कमजोर नहीं होने देगा International Criminal Court के किसी भी प्रयास को हम कभी सुईकार नहीं करेंगे मध्यपोरो एक मात्र रोगतंद्र और दुनिया के एक मात्रिक यहूदी देश के सैने और अधिकारियों को गरबदार करने की धमकी अपमान जनक है हम इसके आगे नहीं जुकेंगे मरसंधार करने वाले आतंकवाद्मों के थलाफ हमारी लड़ाई जारी रहेगी हम अपनी रक्षा कत्र कभी बंद नहीं करेंगे Message loud and clear है इस्रेल हमास के अंतिमा आतंकवादी के खत्मे तक भी जुक बंद नहीं करने वाला है ICC के चेताउनी का असर उल्टा हुआ है कयास लगाय जा रहे है कि ICC के फैसले से होने वाले दबाव से ध्यान हटाने के लिए इस रेल कोई बड़ी का रिवाई कर सकता है ये ध्यान देने वाली बात है कि कुछ दिनों पहले ही नेतर्याहु ने प्रेटन और शर्मनी के विदेश मंद्रों से मुलाकार की दिना इस मामले में मदद भी मादा प्रदान मंत्री बैनमीन नेतन याहु ने मुसाद हेड़क्वाटर और दूसरी जुरक्षा एजन्सियों का दोरा भी किया है मुसाद के अधिकारियों से कहा है कि हमारे अस्तितों पर संकट है इसलिए मदभेदों को भूलाना होगा मजब इस्रेल ने घाजा को नस्तो नाभूद करने के लिए एक और सीक्रेट प्लान की तैयारी कर ली है रफा में लगातार इस्रेली हमले इसकी बान दिए इस्रेली प्रधान मंत्री बेनमीन नेतनियाहू पर इंटरनाशनल क्रिमिनल कोर्ट का कोई असर नहीं है लेहाज़ा ये समझना बहुत जरूरी है कि क्या आई सीसी के पास ऐसी कोई ताकत नहीं है कि वो इस्रेल के खिलाफ कार्रिवाई कर सके इंटरनाशनल कोर्ट अंतराश्री अपराधियों के खिलाफ मामला लेता है नीदरलैंड के हेग में इसका बेस है और कुल 123 देश इसके सदर से है 2002 में बना ये कोर्ट वार क्राइम, मानवियता परखत्र, नरसंधार और दंगे फसाद के अपराधियों पर कार्रवाई की बात करता है लेकिन इसके बास कोई पुलिस फोर्स नहीं है यानि सदस्य देशों पर इसके फैसले को अमली जामा पहनाने की जिम्मेदारी होती है ICC ने प्रक्रिया तो शुरू करती है लेकिन ये लगभग असंभव है कि इंटरनाशनल कोट नेतन्याहू पर हाथ डाल सके अपनी लगभग 24 साल के इतिहास में ऐसा कोई भी मामला नहीं जिसमें इसने किसी देश के नेता या ताकतवर शक्स के खिलाफ कार्रवाई की हो तो ICC भले ही फैसला सुना है उसे जमीन पर उतारना मुश्किल दिख रहा है नितन्याहू इस भीच फुल आक्शन में है और घाजा के खिलाफ जिस तरह की कार्रवाई कर रहे हैं उसका नतीजा दिखाती एक रिपोर्ट सामने आई है इसरेल के घाजा में जारी हम्दों से किस तरह का नुपसान हुआ है इस पर संयुक्त राश्र के एक शीर्ष खनन अधिकारी में बड़ा दावा किया है रिपोर्ट में कहा गया है कि घाजा में जारी युद्ध ने अब तक 37 मिलियन तन मलबा पैदा किया है इस मलबे में बड़ी संख्या में बिना फटे बंप शामिल है जिनको हटाने में करीब 14 साल का समय लग सकता है घाजा में प्रती वर्ब मीजर जमीन पर और सेकंट 300 किलो मलबा है इस बुलिटिन में फिला इतना है खबरों का सिलसिला जा रही है आप देखते रहे हैं न्यूज 18 राजस्थान नमस्कार